नमस्कार दोस्तों पड़ाई फोर ये चेल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तों हर्याना की एक बहुत ही बड़ी भरती से जुड़ा हुआ एक लेटर जारी किया गया है चीफ सेक्टरी ओफ हर्याना की साइट पे आप चेक कर सकते हैं दोस्तों हर्याना गोर्रमेंट General Administration Department Chief Secretary Office की तरफ से लेटर जारी किया गया है और Date-bound है दोस्तों Most Urgent जो है Information मांगी गई है अलग-लग Department से इसका subject हम चेक कर लेते हैं Regarding to send status report of Group D, Group D की भरती से रेलिटेड है ये Vacant post due to non-joining, unwillingness, resigned, reallocation which were advertised by the advertisement number 4-2018 for allocation of Group D waiting list, यानि कि अलग-लग Department से दोस्तों Information मांगी गई है Group D के regarding कि कहां पे कितने जो है, resign हुए है, कहां पे कितनी post vacant है ताकि जो Group D की waiting का मावला है दोस्तों उसको clear किया जासके, यह बहुत ही अच्छी कबर है और इसके एक regarding जो है दोस्तों, एक meeting भी fix की गई है और अदग-लग Department को निर्देश दिये गए हैं चीफ सेक्टरी हरियाना के तरब से कि वो अपने नोडल ओफिसर को निव्ट करके उस meeting में भेजें और बिल्कुल डेट यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि 14 माई को जो है सीरियल नंबर एक से लेकर 30 तक के डिपार्टमेंट वहाँ पे रिपोर्ट करेंगे और 15 माई को जो है सीरियल नंबर 31 से लेकर 61 तक के जो डिपार्टमेंट है उन्होंने वहाँ पे रिपोर्ट करना है सुवह 11 बजे पंचकुला हरियाना स्कार सेलेक्शन कमीशन के ओफिस में तो दोस्तो लिस्ट भी आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं यह पूरी लिस्ट यहाँ पे इन्हों ने डाली है सीरियल नंबर एक आपके सामने है एडिनिस्टेस्टन जनरल एंड ओफिसियल ट्रस्टी एंड ट्रेजरर चेरिटेवल एंड ओफिमेंट्स एड़ोकेट जनरल है एडिकल्चरल है तो अलग इनिमल है अन्टिरिय और दीपार्टमेंट के हैं ओर यहां पे जो है 61 के आसपास जो है डिपार्टमेंट इन्होंने मेंसिंट की हैं इन सभी को जो है वहां पे जाके रिपोस्ट करना है दोस्तों और जब यह वहां पे जाके रिपोर्ट करेंगे तो उनके सामने जो है एक्चुल स्टेटस होगा दोस्तों कि किस डिपार्टमेंट में ग्रूप डी की कहां पे क्या पोजिशन चल रही है ताकि जो ग्रूप डी की वेटिंग का मामला है उसको क्लिए किया जासके त सब्सक्राइब करें तो लाइक करें वीडियो को शेर करें वीडियो देखने के लिए धन्यवाद